तो नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से Trade Guru चैनल में। आइए जानते हैं सोमवार यानी कि 4 मार्च 2024 को NIFTY में किस लेवल पर ट्रेड बन सकती है। तो सबसे पहले जानते हैं यदि NIFTY गैप अप ओपन होता है तो क्या ट्रेड बन सकती है। यदि NIFTY सोमवार को गैप अप ओपन होता है और ऊपर की ओर 22,430 के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा 22,480। और दूसरा टारगेट रहेगा 22,530। यदि मार्केट नीचे की ओर 22,370 के लेवल को ब्रेक करता है तो नीचे की ओर पहला टारगेट 22,320 और दूसरा टारगेट 22,280 तक रहेगा। ये तो हो गया यदि मार्केट गैप अप ओपन होता है। आइए अब जानते हैं यदि NIFTY गैप डाउन ओपन हो तो क्या ट्रेड बन सकती है। यदि NIFTY सोमवार को गैप डाउन ओपन होता है और ऊपर की ओर 22,390 के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की ओर हमारा पहला टारगेट 22,440 और दूसरा टारगेट 22,480 तक रहेगा। यदि NIFTY नीचे की ओर 22,350 के लेवल को ब्रेक करता है तो नीचे की ओर पहला टारगेट 22,270 और दूसरा टारगेट 22,150 रहेगा। गैप डाउन की कंडीशन में आपको NIFTY में नीचे की ओर 22,150 तक के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, सोमवार के दिन NIFTY में ऊपर की ओर 22,430 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा और नीचे की ओर 22,350 एक सपोर्ट रहेगा। दोस्तों, NIFTY prediction संबंधी इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए बने रहिए Trade Guru चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि इसी प्रकार के NIFTY prediction संबंधी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से आप हमारे Free Teligram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जहां पर हम मार्केट टाइम में लाइव ट्रेडिंग संबंधी पोस्ट भी करते रहते हैं। Thanks for watching Trade Guru.